नमस्कार दोस्तों, welcome to home plan for you. आज हम जो प्लान डिस्कस करेंगे उसका साइज है 28 feet into forty feet का है, जो कि 1120 Square feet Square feet इसमें होगा आपका three B H K, three B H K. इसका जो रिक्वायरमेंट हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा मेन गेट। मेन गेट का लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है गार्डन, फ्रंट गार्डन। यहाँ पर मिल जाता है आपके पार्किंग कम स्टेयर। यहाँ पर मिल जाता है आपका पहला Bedroom. यहाँ पर मिल जाता है आपका लिविंग कम डाइनिंग स्पेस। और यहाँ पर मिल जाता है आपका एक किचन। और यहाँ पर मिल जाता है आपको एक कॉमन टॉयलेट। इसमें मिल जाता है आपको दूसरा Bedroom. और यहाँ पर मिल जाता है आपका एक मास्टर Bedroom और इसका अटैच टॉयलेट, इसका अटैच ड्रेस दोस्तों। इसका जो विड्थ है आपका ऐसे 28 फीट है, इसका लेंथ है आपका 48 फीट। इसका इंटीरियर में आपको मिल जाता है, यहाँ पर आप जो मेन गेट है, मेन गेट का लेफ्ट साइड में जो गार्डन है, इस चारों साइड से आप ट्री प्लांटेशन कर सकते हैं। यहाँ पर जब का पार्किंग कम स्टेयर है, स्टेयर का ऑफ ऐसे होके आप यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे। और यहाँ पर आप स्टेयर के नीचे और यहाँ पर आप तीन ठो बाइक आराम से पार्क कर सकते हैं। यहाँ पर कार भी एक ठो पार्क कर सकते हैं दोस्तों, आपके हिसाब से जो भी रिक्वायरमेंट होगा वो प्लेस कर सकते हैं। इसमें जो आपको पहला Bedroom मिल जाता है, पहला Bedroom पर हम डोर का लेफ्ट साइड पे दिए आपका मिरर यूनिट और आउटर वॉल फेस करके दिए आपका एक बेड और यहाँ पर दिए आपका एक वेडड्रॉप दोस्तों। इसमें जो आपको एक लिविंग कम डाइनिंग स्पेस मिल जाता है, हम इस स्पेस को लिविंग पर्पज़ के लिए यूज किए हैं और इस पर्पज़ को हम यूज किए हैं डाइनिंग पर्पज़ के लिए। यहाँ पर हो जाता है आपका एक सिक्स सीटर का डाइनिंग टेबल जो कि किचन के पास में हो जाता है। और ये आपका किचन का स्लैब, स्लैब के ऊपर दिया आपका एक स्टोव और इसी कॉर्नर पर दिया आपका एक सिंक और इसी कॉर्नर पे हम फ्रिज रखने के लिए स्पेस छोड़े हैं और यहाँ पर एक फ्रिज भी रखे हैं दोस्तों। इसमें जो आपका लिविंग पर्पज़ के लिए यूज हो जाएगा, यहाँ पर एक सोफ़ा डाले हैं जो कि थ्री सीटर का है, ये टू सीटर का है। यहाँ पर आप एक टीवी यूनिट भी आराम से डाल सकते हैं दोस्तों। इसमें जो एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है, कॉमन टॉयलेट पर हम डोर का राइट साइड कॉर्नर पर दिए आपका एक वॉश बेसिन और आउटर वॉल पर दिए आपका एक कमर और डोर के सामने यहाँ पर इसी वॉल पर जो कि Bedroom का पार्टीशन वाले यहाँ पर दिए आपका एक कमर दोस्तों। यहाँ पर दिए आपका एक शावर। इसमें जो आपको दूसरा Bedroom मिल जाता है, दूसरा Bedroom पर हम डोर के सामने यहाँ पर दिए आपका एक वेड्रफ और डोर का राइट साइड पे हम यहाँ पर दिए आपका एक मिरर यूनिट और यहाँ पर दिए आपका आउटर वॉल फेस करके दिए आपका एक बेड दोस्तों। इसमें जो आपको एक मास्टर Bedroom मिल जाता है, मास्टर Bedroom पर हम डोर का जो कि सामने है। यहाँ पर दिए आपका एक वेडड्रॉप और यहाँ पर आउटर वॉल फेस कर दे दिए हैं बेड और आपका टॉयलेट के पास में आप दिए हैं आपका एक मिरर यूनिट जो कि बेहतरीन सा लगता है दोस्तों। आउटर से आने से आपको एक मिरर यूनिट भी मिल जाता है। इसमें जो अटैच टॉयलेट है, अटैच टॉयलेट पर हम आउटर वॉल पर दिए आपका एक कमर और यहाँ पर दिए आपका एक वेंटिलेशन है, यहाँ पर दिए आपका एक शावर और इसका नीचे हो जाएगा टैप और यहाँ पर हो जाए आपका एक वॉश मशीन दोस्तों। और इस पर्पज़ के लिए यहाँ पर हो जाता है आपका एक ड्रेस दोस्तों। रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि मैं आगे इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट भी आपको दिखाऊंगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों। और प्लीज़ दोस्तों हमें ज़रूर सपोर्ट देना, वीडियो को जितना हो सके शेयर करना और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों। आप बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और आपका फैमिली को भी बोलना, हम फ्री में House Plan प्रोवाइड करते हैं दोस्तों, आपका फ्रेंड को भी शेयर कर देना दोस्तों। ये आपका आज जो हम plan डिस्कस करेंगे उसका फुल व्यू है। अभी हम देखेंगे आज का जो plan है उसका डिटेल साइज। ये हो जाएगा मेन गेट जो कि आपका नाइन फीट के आसपास हो जाएगा। इस पर जो आपको एक गार्डन मिल जाता है उसका लेंथ है आपका फोर्टीन फीट एंड विड्थ है आपका फोर फीट दोस्तों। इसमें जो आपको एक पार्किंग एरिया मिल जाता है उसका लेंथ है आपका यहीं से यहीं तक आपका हो जाता है fifteen feet four inch and width हो जाता है आपका ट्वेल्व फीट नाइन इंच दोस्तों। इसमें जो स्टेयर है, स्टेयर का जो राइजर है वो आपका सेवन इंचेस का और जो स्टेयर का ट्रेड है वो आपका टेन इंचेस का हो जाएगा दोस्तों। इसमें जो आपको पहला Bedroom मिल जाता है, पहला Bedroom का लेंथ है आपका thirteen feet two inch and width है आपका नाइन फीट एट इंच। यहाँ पर जो विंडो चाहिए आपका फोर फीट का हो जाएगा और यहाँ पर जो आपका जो डोर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका फोर्टी इंचेस का और ये डोर भी आपका हो जाएगा फोर फीट का दोस्तों। इसमें जो आपको लिविंग कम डाइनिंग स्पेस मिल जाता है उसका लेंथ है आपका sixteen feet six inch and width है आपका सेवन फीट फोर इंच। इसमें जो आपको एक विंडोज मिल जाता है ये आपका थ्री फीट का हो जाएगा। इसमें जो आपको एक किचन मिल जाता है उसका लेंथ है आपका नाइन फीट एंड विड्थ है आपका सेवन फीट फोर इंच दोस्तों। इसका जो यहाँ पर स्लैब है इसका विड्थ है आपका ट्वेंटी फाइव इंचेस और जो स्लैब का हाइट है फ्लोर लेवल से वो आपका थर्टी टू इंचेस दोस्तों। और यहाँ पर जो आपको एक विंडोज मिल जाता है आपका थ्री फीट का है और यहाँ पर जो डोर है ये भी आपका थ्री फीट का हो जाएगा। इसमें जो आपको एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है उसका लेंथ है आपका सिक्स फीट एंड विड्थ है आपका फोर फीट। यहाँ पर जो वेंटिलेशन के लिए दिए हैं ये आपका वन फीट फोर इंच का हो जाएगा। इसमें जो डोर है ये आपका थर्टी टू इंचेस का हो जाएगा दोस्तों। इसमें आपको जो दूसरा Bedroom मिल जाता है उसका लेंथ है आपका twelve feet nine inch and width है आपका टेन फीट और यहाँ पर जो विंडोज है ये आपका हो जाएगा थ्री फीट का और ये भी विंडोज हो जाएगा आपका थ्री फीट का दोस्तों। जहाँ पर ओपन स्पेस होगा यहाँ पर ज़रूर विंडोज दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पर जो आपका डोर है ये आपका फोर्टी इंचेस का हो जाएगा। इसमें जो आपको एक मास्टर Bedroom मिल जाता है उसका लेंथ है आपका twelve feet nine inch and width है आपका टेन फीट दोस्तों। यहाँ पर जो एक डोर है ये आपका फोर फीट का हो जाएगा, ये विंडोज है आपका, सॉरी ये विंडोज हो जाएगा आपका फोर फीट का और ये डोर हो जाएगा आपका फोर्टी इंचेस का दोस्तों। इसमें जो आपको इसका अटैच टॉयलेट मिल जाता है, उसका लेंथ है आपका six feet five inch and width है आपका फोर फीट दोस्तों। यहाँ पर जो डोर है ये आपका थर्टी टू इंचेस का हो जाएगा। इसमें जो ड्रेस हो जाएगा उसका लेंथ हो जाएगा आपका सिक्स फीट एंड विड्थ हो जाएगा आपका फोर फीट दोस्तों। ये डोर आप देने से भी होगा, नहीं देने से होगा, ये डोर हो जाएगा आपका थर्टी टू इंचेस का दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताए कि आपको प्लान कैसा लगा, अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा, लेकिन फीडबैक ज़रूर देना दोस्तों। और आपका कौन सा साइज़ को आप प्लान चाहिए, आपका जो भी साइज़ का वो कमेंट कर देना, मैं जितना जल्दी हो सके आपको अपलोड करके दिखा दूंगा दोस्तों। ये आपका डिटेल साइज़ का फुल व्यू है। आज का जो प्लान है हम आगे इसका एस्टिमेट देखेंगे, वीडियो को एंड तक जरूर देखें दोस्तों। अभी हम देखेंगे आज का जो थ्री BHK का house plan है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका nine lakh ninety one thousand two hundred fifty, labour charge हो जाएगा आपका three lakh eighty one thousand two hundred fifty, engineer charge हो जाएगा आपका one lakh fifty two thousand five hundred. Please दोस्तों आपका चैनल HomePlan4U को जरूर सब्सक्राइब करें और यहाँ पर जो bell icon होगा यहाँ पर प्रेस कर दे। ये प्रेस कर देने से ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों। और आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें ज़रूर सपोर्ट दे। इसमें जो आपका सीमेंट के लिए कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा one lakh sixty seven thousand seven hundred fifty, sand के लिए हो जाएगा आपका सिक्सटी वन थाउजेंड, एग्रीगेट के लिए हो जाएगा आपका seventy six thousand two hundred fifty, steel के लिए हो जाएगा आपका two lakh twenty eight thousand seven hundred fifty, bricks के लिए हो जाएगा आपका one lakh sixty seven hundred fifty, tiles के लिए हो जाएगा आपका सिक्सटी वन थाउजेंड, प्लम्बिंग के लिए हो जाता आपका forty five thousand seven hundred fifty, electrical purpose के लिए हो जाता आपका forty five thousand seven hundred fifty, sanitary purpose के लिए हो जाता आपका thirty eight thousand one hundred twenty five, door windows के लिए हो जाता आपका forty five thousand seven hundred fifty, painting work के लिए हो जाता आपका sixty eight thousand six hundred twenty five, extra work safety purpose के लिए, मेटल पर्पस के लिए हम रखे हैं forty five thousand seven hundred fifty और टोटल मिलाकर आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है आपका फिफ्टीन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दोस्तों। ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट का फुल व्यू है। आज का जो प्लान है उसका पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स से दे दूंगा, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो पे। Thank you.